वार वार मुख मंत्री जी और महांगठ वंधन की सरकार कहती है कि साथ विकास जरा उन लोगों से पूछिए भाजपा वालों से कि सबका साथ सबका विकास तो साथ तो सबका ले लेते हैं कभी अति पिछडा बन जाते हैं कभी चाय बेचने वाला बन जाते हैं, कभी कुछ बन जाते हैं, अब इकास किसका किये इजरा बता है। गनना पर जो कुछ कल घोषना किया है बिहार की बिधान सवामें, यह वास्तब में न्याय के साथ विकास के परती एक बढ़ता हुआ कदम है। एक तरफ महागठवंधन की सरकार जो बिहार में है, वो न्याय के साथ विकास का नारा दी है और न्याय के साथ विकास को सरजमीन पर उतार के दिखाया है। दूसरी तरफ जो दिल्ली में बैठे हुए लोग हैं, वो क्या बोलते हैं? सब का साथ सब का विकास, न किसी का साथ है, साथ तो सब का लेने का कोशिस करते हैं, विकास किसी का नहीं करते हैं। तो ऐसे लोगों को इस बार बिहार की जनता खदेडेगी, और बिहार में जो जाती आधारित गन्ना के बारे में, जो रिपोर्ट प्रकासित हुआ है, जो आर्थिक रूप से पिछडे लोग हैं, उनका भी रिपोर्ट प्रकासित हुआ है, और जिनको, जिनकी आवादी जि यह वास्तब में नियाए के साथ विकास के परती एक बढ़ता हुआ कदम एक तरफ महागठवंधन की सरकार जो बिहार में है वो नियाए के साथ विकास का नारा दी है और नियाए के साथ विकास को सरजमीन पर उतार के दिखाया है दूसरी तरफ जो दिल्ली में बैठे हुए लोग हैं वो क्या बोलते हैं सबका साथ सबका विकास न किसी का साथ है साथ तो सबका लेने का कोशिश करते हैं विकास किसी का नहीं करते हैं तो ऐसे लोगों को इस बार बिहार की जनता खदेड़ेगी और बिहार में जो जाती आधारित गन्ना के बारे में जो रिपोर्ट प्रकासित हुआ है जो आर्थिक रूप से पिछडे लोग हैं उनका भी रिपोर्ट प्रकासित हुआ है और जिनको जिनकी आवादी जितनी है उतने हिसाब से उनको हिस्यदारी भी दी जा रही है। ये वार वार मुख्मंत्री जी और महांगठवंधन की सरकार कहती है नयाय के साथ विकास। जरा उन लोगों से पूछिए भाजपावालों से कि सबका साथ सबका विकास। तो साथ तो सबका ले लेते हैं कभी अती पिछड़ा बन जाते हैं कभी कुछ बन जाते हैं कभी कुछ बन जाते हैं कभी कुछ बन जाते हैं अब इकास किसका किये इजरा बतावे हिसाब।